चलिए बनाते हैं दिवाली स्पेशल नमकीन मठरी। इसे बना के रख दीजिए और ये एक महीना तक ख़राब नहीं होगी। जब भी छोटी मोटी भूख हो तो इसे खा सकते हैं, बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं और बहुत ही खस्ता बन के तैयार होती है, आप देख सकते हैं। खाने में उतना ही टेस्टी लगती है। तो चलिए देखते हैं रेसिपी। तो उसके लिए हम एक कप मैदा ले लिए हैं और एक कप गेहूँ के आटा लेंगे। आप चाहे तो खाली गेहूँ के आटा से भी बना सकते हैं, खाली मैदा से भी बना सकते हैं। और यहाँ पे हम आधा टीस्पून नमक डाल दिए हैं स्वाद अनुसार और एक टीस्पून जवाइन ले लिए हैं, इसे क्रश करके डालेंगे, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। तो हम जवाइन थोड़ा सा ज़्यादा लिए हैं और सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। तो अच्छी तरह से मिक्स कर दिए हैं। अब इसमें हम डालेंगे मोयम के लिए घी। आप चाहे तो रिफाइन तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम जो घर में खाना खाते हैं वो स्पून लिए हैं और उसी से चार टीस्पून हम डाल देंगे। इसे इस तरह रफ करते हुए अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे। तो अच्छी तरह से मिक्स कर लिए हैं। अब इसे मुट्ठी बांध के देखेंगे आटा को, तो ये मोयम अच्छी लगी है, बना जा रही है, बिखर नहीं रही है। आटा बाइंडिंग ना हो तो आप एक दो चम्मच घी और इसमें ऐड कर सकते हैं। हमारी परफेक्ट लगी है मोयम। इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके एकदम पूरी से भी सख्त आटा लगा के तैयार करेंगे। इस बात का ध्यान जरूर दीजिएगा। सख्त आटा गूँथ के तैयार कर लिए हैं। अब इसे ढक करके रख देंगे 10 मिनट रेस्ट के लिए। तो मिक्सिंग बाउल ले लिए हैं। अब इसमें हम डालेंगे दो टीस्पून मैदा और दो टीस्पून घी डाल करके इसे हम साटा तैयार करेंगे अच्छी तरह से मिक्स करके, कुछ इस तरीक़ा से। अब इसे हम साइड में रखते हैं। आटा भी रखे हुए दस मिनट हो गई है, अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गई है। तब इसे हल्का हाथों से हम फिर से मसल देंगे वापस से। आटा को मसल दिए हैं। अब इसे लंबा रोल बना के तैयार कर लेंगे। इससे क्या होगा कि लोई बनाने में आसानी हो जाएगी। पूड़ी बनाते हैं ना, उस आकार की लोइया काट के हम तैयार कर लेंगे। तो इसी साइज में सारा लोइया को हम काट के तैयार कर लेंगे। तो सारा लोइया को काट के हम तैयार कर लिए हैं। एक लोई को लेंगे, इस तरह करके चिकना लोई बना के तैयार कर लेंगे। अब इसे हम रोल करेंगे। तो पूरी से बड़ा साइज का पतला पूरी बना के तैयार करेंगे। तो पतला पूरी बना के तैयार कर लिए हैं। देखिए कितना इसका थिकनेस, एकदम पतला रोटी बना के तैयार किए हैं। अब साटा जो बना के रखे हैं उसे हम रोटी के ऊपर डाल देंगे और अच्छी तरह से हाथों से स्प्रेड करते हुए सभी जगहों पर हम लगा लेंगे। अब नाइफ से इसे हम बीच से काटेंगे, किनारा बिल्कुल नहीं काटेंगे। जितना हो सके उतना पतला Lachcha काट के तैयार करेंगे।
कुछ इस तरीक़ा से आप देख सकते हैं कितना पतला Lachcha हम काटे हैं और किनारा वाला बिल्कुल हम नहीं काटे अगर किनारा काट दीजिएगा तो तेल में तलने समय ये बिखर जाएगी। तो इसलिए इतना ध्यान ज़रूर दीजिएगा कि किनारा को नहीं काटना है। तो अच्छी तरह से हम काट लिए हैं, आप देख सकते हैं स्कीम पे। अब इसे हम क्या करेंगे, एक साइड से इस तरह करके फोल्ड करेंगे, इस तरह थोड़ा थोड़ा उठाते हुए। तो इस तरह बनाइएगा ना तो एकदम लच्छेदार मठरी बनके तैयार होगी। तो देखिए सब इकट्ठा करके फोल्ड हम कर लिए हैं। अब इस तरह एक कोना लेंगे, ऐसे फोल्ड कर देंगे और इस साइड वाला कोना को हम नीचे दबा देंगे इस तरह करके, ताकि तेल में जाके खुले नहीं। और इस तरह प्रेस कर देंगे और बेलन से लेके आप चाहे तो ऐसे भी बना सकते हैं। हम मठरी को बेलन से हल्के हाथों से हल्के हल्के इसे रोल कर लेंगे, थोड़ा सा, बिल्कुल ज़्यादा नहीं करना है। तो एक मठरी बनके तैयार हो गई है। सेम तरीका से सारा मठरी बना के हम तैयार कर लेंगे कुछ इस तरह। और गैस ऑन करके तेल चढ़ा दिए हैं गर्म होने के लिए। गैस का फ्लेम लो रखेंगे, लो फ्लेम पे इसे हमको तलना है। अगर हाई कर दीजिएगा तो ऊपर से लाल हो जाएगी और अंदर से कच्चे रह जाएगी। और लो रखिएगा तो खस्ता एकदम नमकीन बन के तैयार होगी। तो देखिए दो मिनट के बाद में फूल के जब अपने ऊपर आ जाएगी तब इसे हम पलट देंगे। एक बीच में तलने में करीब पाँच से छः मिनट का टाइम लग जाता है। तो देखिए कितना इसका Lachcha दिख रहा है। पलटते पलटते गोल्डन होने तक इसे तल के निकाल लेंगे कुछ इस तरीका से। तो इसी तरह हम सारा मठरी को तल के निकाल लिए हैं।
दीपावली आने वाला।
वाला है एकदम क्रिस्पी और खस्ता ये मठरी बन के तैयार होती है। बना के रख दीजिए और महीनों स्टोर करके रखिए और इसे खाइए चाय के साथ, छोटी मोटी भूख हो तब खाइए, बहुत ही पसंद आएगी आप लोगों को। तो एक बार मेरे तरीका से बना के ज़रूर खाएं। देखिए एकदम क्रिस्पी बनी है, आसानी से टूट जा रही है। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें।